किड्नी फेलियर के केसे दिन-प्रति-दिन बढ़ते ही जा रहे हैं किड्नी को संस्कृत में विर्क का बोलते हैं विर्क का दोश बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं जैसे जैसे हम एलोपेथिक दवायां जyदा खाते जा रहे हैं जैसे जैसे हम फर्टलाइजस, फेसिसास, इंसेक्सिसाइस का प्रियोग करते जा रहे हैं। इसे एक तरफ यूरिया, डी-ए-पी और तमाम तरह की खतरनात कीट नास्थकों से राशानिक प्रियोग से जो हम खेती कर रहे हैं। जैसे किड्नी का रोग बढ़ रहा है, बी-पी, शूगर, और कैंसर की बीमारी, इंफार्टिलीटी, और चमडी के रोग, यहां तक की मानसिक विकलांगता, विकलांग बच्चे पैदा हो रहें। यह किड्नी की प्रॉब्लम और इसका इलाज कोई नहीं है। जैसे ही आपका क्रेटिन लेवल डेड़ से जादा जाता है, तो समझ लो आपकी किड्नी खराब होनी शुरू होगी। दो, तीन जब क्रेटिन लेवल पहुचा तो समझ लो आपको फिर डालेसिस कराना पड़ेगा। और बाद में क्रेटिनी को ट्रांस्प्लांट करना कबाल भात ये पांट दस मिनट से सुरू करके आदा घंटे तक करवा देते हैं, अनुलो मिलो प्रणायम ये भी आदा आदा घंटा करवा देते हैं, बाकी आठ प्रणायमों का पूरा जो पैकेज हैं उसको करवा थे, सबसे छोटे उंगली के टोप पर दबाते हैं और बात जादा बढ़ता है किड्नी के रोगियों का तो उससे और जादा किड्नी फिर डाइमेज होती है, इसलिए उनको मुक्ता वटी भी साथ साथ खिला देते हैं, वरिक दो शर क्वांत एक एक चमच और वटी एक एक चमच गोली और पुनर नवादी मन्दूर आफशिकता हुए किड्नी की जो सेल है, वो सक्री होने लगते हैं, क्रिटिनल लेवल एकदम नौरमल आने लगता है, जिनका 14-14 पॉइंट तक पहुँच गया था, उनको हमने ठीक किया, और यूरिया जो 40 से नीचे होना चीओ, जिनका 100-200-200 तक पहुँच गया था, उनको भी हमने हम नेमित रुप से करा करके और अर्विद की उशदिया दे करके, इसमें प्रोटिन डाइट को थोड़ा कम कर देते हैं, नमक को तुरंट बंद कर देते हैं, नमक बंद करवा देते हैं, प्रोटिन डाइट कम करा देते हैं, दालें भी बंद करवा देते हैं, और हम देखत डालेसिस के लिए भी नहीं जाना पड़ता है डालेसिस और किन्डी ट्रांस्प्रांट समाधान नहीं है समाधान है कपाल भाती प्रणायाम आयरवेदिक और प्राकरतिक उपचार